असद के इनकाउंटर के बाद प्रयागराज पुलिस को उसके मोबाइल फोन से एक वीडियो मिला है, जिसमें कुछ लोग एक युवक को बेरहमी से पीटते हुए नजर आ रहे हैं। कहा जा रहा है कि ये वीडियो अतीक अहमद के महानगर लखनऊ स्थित यूनिवर्सल क्रेसेंट अपार्टमेंट में फ्लैट नंबर 202 का है। हम इस समय इसी फ्लैट के बाहर खड़े हुए हैं और ये वीडियो 19 जनवरी 2021 का बताया जा रहा है। वीडियो में कुछ लोग दिख रहे हैं जो एक युवक को कपड़े उतारकर बुरी तरह से बेल्ट से और लातों से पीट रहे हैं, थप्पड़ मार रहे हैं, चप्पलें मार रहे हैं। आ, कहा जा रहा है कि अतीक का बेटा असद इस अपार्टमेंट के फ्लैट में रहता था। हालांकि इस फ्लैट को एसटीएफ और पुलिस ने सील कर दिया है। उमेश पाल की हत्या के बाद ये पता चला था कि इसी फ्लैट में बैठकर साजिश रची गई थी और असद हत्या से ठीक दो दिन पहले इसी फ्लैट में था और उसके बाद यहाँ से गाड़ी से सीधे प्रयागराज पहुंचा और वहां पर उसने इस सनसनीखेज वारदात को अंजाम दिया था। पुलिस सूत्रों का कहना है कि अतीक के मोबाइल से ऐसे तमाम वीडियो मिले हैं और इस तरह के लोगों को उठा के अक्सर वो इस फ्लैट में लाता था। यहाँ पर असद और उसके गुर्गे युवकों से मारपीट करते थे। उसके बाद दहशत फैलाने के लिए उसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डालते थे। कई व्हाट्सएप ग्रुप ऐसे चिन्हित किए गए हैं जिसमें दहशत फैलाने के लिए असद ने इस तरह के वीडियो डाले हैं। असद ने एक ग्रुप भी बनाया था जो उसके पिता अतीक अहमद के नाम था, जिसका नाम था शेर अतीक। उस ग्रुप में भी इस तरह के वीडियो दहशत फैलाने की नीयत से पोस्ट किए जाते थे। अब प्रयागराज पुलिस ये पता कर रही है कि वीडियो में जिस युवक से मारपीट की जा रही है वो आखिर कौन है, वो लखनऊ का है या प्रयागराज का। जल्द इस बारे में जानकारी लेकर प्रयागराज पुलिस एक और मुकदमा दर्ज करेगी। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।